मेरे वाले
Hello students, myself Hukma Ram, lecturer in civil engineering, Government Polytechnic College Bikaner. आज मैं आपके सामने Engineering Drawing जो कि फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है उसका एक टॉपिक चल रहा है अपना, उसी की सीरीज में एक लेक्चर और लेके आया हूँ। अपना टॉपिक चल रहा था Screw threads and fasteners. उसमें मैंने पहले इससे पहले चार वीडियो, चार लेक्चर रिकॉर्ड करके अपलोड कर चुका हूँ। ये आज पांचवा लेक्चर है और एक या दो लेक्चर और बनेंगे जिसमें अपन लगभग कंप्लीट कर लेंगे। लगभग आठ लेक्चर के आसपास ये टोटल होगा, तब जाके अपना कंप्लीट होगा। तो अपने इसको शुरू करते हैं। वैसे इसका बारह का है, पर कोशिश करेंगे अपन आठ या नौ लेक्चर में इसको कंप्लीट करने की। आज मैं थोड़ा सा बता दूं क्या अपन पहले पढ़ चुके हैं इसमें चार लेक्चर में। सिंपल जो अपन ने पहले सबसे फर्स्ट लेक्चर में पढ़ा था वो ये था कि अपने स्क्रू थ्रेड फास्टनर्स जो है उसके बारे में जनरल डिटेल, उसके नॉमेनक्लेचर, क्या क्या टर्म्स है, जैसे major diameter, minor diameter, pitch, lead, flank, crest, root, thread angle, ये सब पढ़ा था। उसके बाद ये डायग्राम से अपन ने समझा था कि किस तरीके से ये ड्रॉ किया जाता है। फिर अपन ने बहुत सारी प्रोफाइल पढ़ी थी, थ्रेड प्रोफाइल, ये जैसे छह टाइप के अलग अलग थ्रेड प्रोफाइल, उसमें से एक दो इनका जैसे बी एस डब्ल्यू जो होती है, British Indian Standard Whitworth thread, इसका मैंने एक वीडियो और आपके साथ शेयर किया था जो किसी और का बनाया हुआ, मेरा नहीं था, वो मैंने शेयर किया, तो उसको भी आप ज़रूर देखना। इसके बाद में मैं भी इसका एक वीडियो आपको जैसे मेरे हाथ से कैसे बना रहा है उसका साथ साथ जो जो बनता है वो साथ साथ वीडियो रिकॉर्ड करके आपको अपलोड करूंगा ताकि आपको ज़्यादा समझ में आए। एक बार वो वीडियो भी जरूर देखना और साथ में ये जो मैंने बनाया वो भी पहले देखना। फिर अपन ने देखा था ये डेजिग्नेशंस कैसे थ्रेड का करते हैं, राइट हैंड और लेफ्ट हैंड threads क्या होती है, और सिस्टमेटिक रिप्रेजेंटेशन अपन ने देखा। उसके बाद अपन ने देखा कि हेक्सागोनल मैथ जो बोल्ट है, जो नट होता है, ये इसको ड्रॉ करने का मेथड। तो उसी क्रम में आज अपना दूसरा मेथड, एक मेथड अपन डिस्कस कर चुके हैं हेक्सागोनल जो बोल्ट है, जो नट है उसको बनाने का। ये हेक्सागोनल नट होता है, बोल्ट का जो हेड होता है जिसको अपन नट कहते हैं, इसके अंदर बोल्ट लगता है, कसा जाता है ये, इसको कैसे ड्रॉ करते हैं उसका एक मेथड अपन ने पढ़ लिया था। आज दूसरा मेथड अपन पढ़ेंगे। तो जो सेकेंड मेथड है उसमें एक तो हो गया वही सेम चीज, कुछ रिलेशंस होंगे इसमें भी, फिर अपन शुरू करेंगे। रिलेशंस इसमें क्या है, मेजर और nominal diameter of bolt is equal to D, ये उसमें भी था, फर्स्ट मेथड में भी यही था, ये रहा मेजर और nominal diameter of bolt D, first method में भी यही था, सेकंड मेथड में भी यही है। अब ये मेजर और नॉमिनल डायमीटर क्या होता है मैं फिर बता देता हूँ। जो सबसे बड़ा डायमीटर होता है, जैसे नट में, क्योंकि ये इसको बोलते हैं इंटरनल threads, नट के जो अंदर है वो अंदर थ्रेड होती है, तो इसमें जो रूट का डायमीटर होता है वो कहलाता है मेजर डायमीटर। जबकि बोल्ट में एक्सटर्नल threads होती है और जहां एक्सटर्नल threads होती है वहां जो क्रेस्ट का डायमीटर है वो कहलाता है नॉमिनल डायमीटर। सिंपल चीज है, बड़ा डायमीटर है वो मेजर डायमीटर या नॉमिनल डायमीटर होता है।
फिर थिकनेस ऑफ नट जो टी है वो डी के बराबर लेनी है, पिछली बार भी यही था, थिकनेस ऑफ नट जो थी वो टी के बराबर। फिर width of nut across corner, जो विड्थ ऑफ नट है पूरी कॉर्नर की वो टू डी है। इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, पहले अपन ने लिया विड्थ ऑफ नट जो था वो अक्रॉस फ्लैट सरफेस लिया था, फ्लैट सरफेस के अक्रॉस। अभी अपन कॉर्नर टू कॉर्नर लेंगे, पहले अपन ने लिया फ्लैट सरफेस का और अब क्या लेंगे कॉर्नर टू कॉर्नर। जैसे ये फ्लैट सरफेस की थी पहले, ये फ्लैट सरफेस की, ये डब्ल्यू है, अब अपन इसके कॉर्नर से इस कॉर्नर की बात कर रहे हैं दूसरा मेथड में। तो जो यहाँ फ्लैट सरफेस के बीच की जो दूरी थी, जो विड्थ थी, वो अपन ने ली थी 1.5 डी प्लस थ्री, जहां डी क्या चीज़ है, nominal diameter of bolt, bolt का नॉमिनल डायमीटर है 1.5 D diameter, nominal diameter of bolt, और ये plus point plus three M M, ये अपन ने लिया था डब्ल्यू, जो था विड्थ ऑफ ये जो जो अपने था ना फ्लैट सरफेस, ये फ्लैट सरफेस ये वाले, इसकी विड्थ थी। अब अपने इनके कॉर्नर टू कॉर्नर ये वाली विड्थ ले रहे हैं और वो ले रहे हैं टू डी, जो width of the nut across corner, corner के अक्रॉस जो थे वो टू डी। फिर radius of chamfer R is equal to one point five D, ये पहले भी यही था, radius of chamfer R is equal to one point five D. अब अपन इसके डायग्राम से देखेंगे तो यहाँ लिखा हुआ है figure illustrates the stage of drawing different view of a hexagonal nut, यानी हेक्सागोनल नट का अलग अलग व्यू डायग्राम में अपने को दिया हुआ है, जिसमें अपने आप ये ये सारे जो रिलेशन है ये सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। The above method may be followed in routine drawing work as it is helps in drawing the view quickly. ये जैसे ये जो मेथड था अपन ने देखा था, ये मेथड थोड़ा टिपिकल था। सेकंड मेथड है तो वो रेगुलर जो ड्राइंग अपन बनाते हैं उसमें सेकंड सेकंड मेथड यूज करते हैं, जिसमें थोड़ा ईजी होता है। जिसमें सबसे पहले जो है अपने ये इसको समझ लेते हैं अपन, सिंपल सी चीज़ है। ये देखो डी दिया हुआ है, ये थिकनेस डी, ये पहले वाला था जिसमें 1.5 3D और ये जो रेडियस ऑफ चैम्फर है ये 2D यहाँ पे दिया हुआ है। इस तरीके से ड्रॉ किया अपने यहाँ इस पे इसको फोकस करेंगे पहले। जो अपने यहाँ पे है सबसे पहले अपन ने क्या किया, ये जो है विड्थ पहले एक सर्किल ड्रॉ किया डी डायमीटर का, sorry width two D diameter का अपने, क्योंकि अपने को अक्रॉस दी क्रॉस सेक्शन जाना है, अक्रॉस दी कॉर्नर्स जाना है, तो कॉर्नर्स की विड्थ जो है अपने टू डी रखी हुई है। ये जो विड्थ की कॉर्नर्स है वो टू डी है, ये टू डी विड्थ है। तो ये टू डी का अपन ने एक पहले सर्किल बनाया, फिर अपन क्या करेंगे इसका एक हेक्सागोनल बनाएंगे अंदर से अंदर, इस सर्किल के अंदर एक हेक्सागोनल बनाएंगे। जैसे पिछली बार क्या किया था अपन ने, सर्किल बनाया, सर्किल के बाहर हेक्सागोनल बनाया था। अब क्या किया अपन ने, टू डी डायमीटर का सर्किल बनाया, उसके अंदर एक हेक्सागोनल बनाया, उसके अंदर एक हेक्सागोनल बनाया। ये कॉर्नर्स जिसको टच करेंगे, ये कॉर्नर्स ये, फिर ये एक हेक्सागोनल बनाया।
फिर आपको क्या करना है, इसका सेंटर लेना है, क्रॉस कर लो, उसका पूरा सेंटर आ जाएगा। इस सेंटर से डी डायमीटर का एक सर्किल बनाना है, तो ये सर्किल अपने आप ही इन सबको क्या करेगा, टच करेगा। ये सर्किल अपने आप ही इनको टच करेगा। फिर अपने को क्या करना है, वही सेम चीज, इसके सारे प्रोजेक्शन अपने को ऊपर की तरफ डालने, हर एक कॉर्नर के। ये कॉर्नर के हो जाएंगे, पहले तो छह हेक्सागोनल है तो छह कॉर्नर हो जाएंगे, प्लस एक ये सर्किल का और एक इधर से सर्किल का, ये हो जाएंगे। तो ये आठ होने चाहिए, लेकिन दो ये इसके पीछे छिप गया, ये इसके पीछे छिप गया, तो दो प्रोजेक्शन आपस में हिडन हो गए, इसलिए टोटल छह ही प्रोजेक्शन आपको यहाँ पे दिख रहे हैं। फिर अपने साइड व्यू से देखेंगे और फ्रंट व्यू से देखेंगे। ये जो फ्रंट व्यू होता है ये इस तरीके से होता है फ्रंट व्यू, ये इसका टॉप व्यू है, प्लान है एक तरह से। इस प्लान का अगर अपन यहाँ सेक्शन बनाए ऊपर तो ये इस तरीके से बनेगा। और ये जो हाइट होती है ये अपने इस थिकनेस ऑफ सॉरी डेप्थ के बराबर होती है, जो कि अपने ये जो था ये वाला यहाँ से लेके यहाँ तक की ये जो है कितना उसका नट का रखना है उसके अकॉर्डिंग, जैसे 1.5 डी भी हो सकता है, डी भी हो सकता है। तो जनरली अपने ये इसके डायमीटर के बराबर रखते हैं, नॉमिनल डायमीटर के बराबर ये ऊपर, ये नॉमिनल डायमीटर डी के बराबर ऊपर रखते हैं। तो ये नॉमिनल डायमीटर डी के बराबर यहाँ से ऊपर खींचा और एक इसके पैरेलल लाइन खींच देंगे। ये कोई भी एक्स एक्सिस है, इस एक्सिस एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन खींच देंगे, जो यहाँ से कितना होगा, डी दूरी पे होगा। जैसे सपोज डी दस एम एम, बीस एम एम ले लिया, नॉमिनल डायमीटर बीस एम एम है, तो पहले अपने को चालीस एम एम का यहाँ सर्किल बनाना है, चालीस एम एम रेडियस का। फिर उसके अंदर एक हेक्सागोनल बनाना है, ये पूरा पूरा एक हेक्सागोनल बनेगा। फिर उस हेक्सागोनल को क्रॉस करके चार भागों में बांट लिया, फिर ये सेंटर मिल गया, इस सेंटर से लेके और वापस एक सर्किल ड्रॉ करना है जिसकी डायमीटर क्या होगा, स्मॉल डी यानी बीस एम एम का। फिर ये जितने भी कॉर्नर्स है इन सब का ऊपर प्रोजेक्शन डाल दो और सर्किल का भी प्रोजेक्शन ऊपर डाल दो। ये एक्स एक्सिस है, इससे डी, डी यानी ट्वेंटी एम एम लिया तो ट्वेंटी एम एम ऊपर एक लाइन खींच लेंगे इस एक्स एक्सिस के पैरेलल लाइन। फिर अपने को यहाँ ये बहुत सारे पॉइंट्स मिलेंगे, जैसे पिछले मेथड में फर्स्ट मेथड में मिले थे वही सेम पॉइंट्स यहाँ मिलेंगे। फिर अपन क्या करेंगे, इन पॉइंट से, जैसे ये जो पॉइंट है यहाँ से यहाँ, इनके एक बीच में मिड पॉइंट लेंगे और सबसे पहले अपन इसको चैम्फर कर देते हैं सेंटर वाले को। सेंटर वाले को चैम्फर कैसे करेंगे, ये आर रेडियस लेंगे चैम्फर की, और आर रेडियस जो है अपने वो क्या है, आर रेडियस जो है चैम्फर वो अपने यहाँ पे 1.5 point five into D, R radius 1.5 point five into D. तो यहाँ पे अपन ने 1.5 इंटू डी की रेडियस लेके और इसको यहाँ से 1.5 डी नीचे जाएंगे इसी लाइन पे, सेंटर मिल गया, फिर ये रेडियस लेके इससे रेडियस लेके इधर और इधर दोनों तरफ चैम्फर कर देंगे।
फिर अपने ये वाला जो पोर्शन था इसमें मिड पॉइंट लेके यहाँ आर वन लेके इसको चैम्फर कर देंगे और इधर भी आर वन लेके इसको चैम्फर कर देंगे। ये तो अपना इसका व्यू आ गया। अब अपन साइड व्यू से देखेंगे कि साइड व्यू में ये है जो साइड व्यू कैसे बना। तो साइड व्यू कैसे बनेगा, ये तो फ्रंट व्यू है जो ये ऊपर बना हुआ, ये फ्रंट व्यू, ये जो है ये टॉप व्यू और ये साइड व्यू। साइड व्यू कैसे बने, ये फ्रंट व्यू जो यहाँ ऊपर अपन ने बनाया ये फ्रंट व्यू बन गया, ये अपना जो था ये क्या बन गया टॉप व्यू। और ये साइड व्यू कैसे बना, साइड व्यू के लिए अपने को जब साइड से अपन देखेंगे किसी बोल्ट को, जैसे ये अपना हेक्सागोनल बोल्ट था, हेक्सागोनल बोल्ट है, इसको साइड व्यू देखेंगे, साइड से एक तरफ से देखेंगे तो एक तरफ से देखेंगे तो ये दो ही दिखेंगे बस, जैसे ये ये दो है, ये दो ही दिखेंगे, तो यहाँ पे ये दो ही दिख रहे हैं, ये और ये। अब इसमें क्या करना है, मिडल पोर्शन लेके और ये रेडियस इसकी ज्योमेट्री के अकॉर्डिंग are to radius लेके और फिर यहाँ से चैम्फर कर देना है, इसको भी चैम्फर कर देना है पूरा, यानी इसके सेंटर पे मिड पे लेके और फिर यहाँ से इसको क्या करना है, इस तरीके से चैम्फर करना है कि ये यहाँ से पॉइंट मिलता जाए, ऐसे ही यहाँ से चैम्फर करना है। और क्या करना है, ये जो लाइन मिली हुई है पहले अपने पॉइंट मिले हुए इन्हीं को लाइन को आगे बढ़ाना है, तो अपने आप ज्योमेट्रिक से अपने को रेडियस are to मिल जाती है जब इस तरीके से अपन नीचे बढ़ाते हैं तो। तो ये अपना साइड व्यू बन गया, ये अपना क्या बन गया साइड व्यू, ये अपना फ्रंट व्यू, ये टॉप व्यू, ये इस तरीके से कंप्लीट होता है, इसका अपने को प्रोजेक्शन बनाना होता है। अब अपन देखें आगे जो है वो method of drawing square bolt. ये अपन ने दो मेथड देखे थे जो थे अपने हेक्सागोनल बोल्ट बोल्ट के। अब अपन देखेंगे स्क्वायर बोल्ट के कि स्क्वायर बोल्ट को कैसे ड्रॉ किया जाए। तो ये स्क्वायर बोल्ट है, स्क्वायर बोल्ट के लिए लिखा हुआ है यहाँ पे a square bolt head and nut may be drawn showing either across flats or corners. A square bolt head and nut may be drawn showing either across flat or corners, यानी या तो फ्लैट या कॉर्नर्स, जैसा कि पहले अपन ने मेथड लिया वही दो मेथड यहाँ काम में ले सकते हैं। अब इसके रिलेशन थोड़े से उससे अलग है। क्या रिलेशन है, एक तो डायमीटर तो वही रहेगा, मेजर या nominal diameter of bolt D, thickness भी उतनी रखनी है डी के बराबर, जो नट की थिकनेस है ये डी रखते हैं अपन। फिर है width of the nut across flat, अगर वही फ्लैट सरफेस के अक्रॉस लेंगे तो वही रिलेशन आएगा 1.5 डी प्लस थ्री एम एम। और रेडियस ऑफ चैम्फर जो आर है, यहाँ चैम्फर बड़ा होता है, यहाँ रेडियस ज़्यादा होती है चैम्फर की, टू डी होती है, वहाँ वन पॉइंट फाइव डी थी क्योंकि वो हेक्सागोनल था। और यहाँ स्क्वायर में ये क्या होता है टू डी, ये टू डी, और यहाँ पे जैसे अगर अपन देखेंगे तो ये वन पॉइंट फाइव डी था। तो ये अपने पास अब कर, कैसे करेंगे इसको ड्रॉ, सबसे पहले सबसे पहले वही सेम चीज़ एक सर्किल बनाएंगे, क्योंकि अपन वो रह रहे हैं तो फ्लैट सरफेस वाला ले रहे हैं, तो अपन क्या करेंगे सबसे पहले एक सर्किल बनाएंगे, एक सर्किल ड्रॉ करेंगे और कितना डायमीटर का, डी डायमीटर का ये सर्किल ड्रॉ किया। फिर जो विड्थ है, विड्थ के along W one point five D plus three M M यानी थर्टी थ्री एम एम का एक सर्किल और ड्रॉ करेंगे।
फिर इनका प्रोजेक्शन ऊपर की तरफ डालेंगे और ये जो डेप्थ है ये अपने वही डी रखनी है। और फिर पहले ये ड्रॉ कर लेते हैं, फिर ये साइड व्यू ड्रॉ होगा। पहले अपन ये इसका फ्रंट व्यू ड्रॉ कर लेते हैं। तो टॉप व्यू तो ये बन जाएगा, जिसमें अपन क्या करेंगे, ऐसे ये हेक्सागोनल कॉर्नर बनेगा। कैसे बनेगा, सबसे पहले अपन ने ये डी है अपना स्मॉल डी, और ये 33 डायमीटर फ्लैट सरफेस का एक डायमीटर ड्रॉ कर दिया, इसके चारों तरफ ये स्क्वायर बना दिया। पहले क्या करना है, जैसे सपोज 20 एम एम डायमीटर है तो 20 एम एम डायमीटर का एक सर्किल ड्रॉ करो, उसको चार भागों में बांट दो, सेंटर फिक्स है उसका। चार भागों में बांटने के बाद में एक, ये बहुत आसान है हेक्सागोनल से ये बहुत आसान होता है स्क्वायर। सबसे पहले 20 एम एम डायमीटर का सर्किल ड्रॉ किया, फिर उसको क्या किया, 1.5 डी प्लस थ्री यानी 20 था तो 1.5 डी प्लस थ्री यानी 1.5 इंटू डी, डी बीस हो गया, 20 को डेढ़ से गुणा किया 30, 30 प्लस 3 कितना हो गया 33, 33 एम एम का दूसरा सर्किल ड्रॉ कर देंगे और ये जो चार बंटे हुए इन चार कॉर्नर को आपस में ज्वाइन कर देंगे तो ये इसको स्पर्श करते हुए स्क्वायर बन जाएगा। अब इन चारों का प्रोजेक्शन यहाँ ऊपर डाल देंगे, ये प्रोजेक्शन डल गया। अब क्या करना है, यहाँ पे वही चैम्फर करना है, तो आर रेडियस लेके अपने को चैम्फर करना है और रेडियस क्या लेनी है, टू डी के बराबर। तो यहाँ से ये जो है साइड व्यू बनाएंगे अगर इसका इस तरीके से, तो ये वाला चैम्फर है पूरा पोर्शन, तो ये बना दिया ये यहाँ पे पूरा, और इसको क्या ले लिया आर रेडियस, आर रेडियस यानी टू डी के बराबर रेडियस लेके इसको चैम्फर कर दिया। ये जो पॉइंट मिला इसी के अकॉर्डिंग इसको पीछे बढ़ा देंगे और इनकी भी आर वन रेडियस लेके इनको चैम्फर कर देंगे। आर वन रेडियस जो है वो क्या मिलती है, ज्योमेट्री से डायरेक्ट मिल जाती है। दो पॉइंट फिक्स है, इसका सेंटर फिक्स है, अपने आप क्या होगी यहाँ से रेडियस मिल जाएगी। इसी तरीके से साइड व्यू जब ड्रॉ करेंगे तो इसका ऊपर प्रोजेक्शन ले लो और इसी लाइन को आगे बढ़ा दो और ये क्या कर दो, आर रेडियस लेके इसको चैम्फर कर दो, और आर रेडियस कितनी आएगी, टू डी के बराबर, टू इंटू डी यानी फोर्टी एम एम के बराबर। तो इस तरीके से अपन रेक्टेंगुलर हेक्सागोनल और स्क्वायर बोल्ट जो है, नट जो है बोल्ट हेड, उसका अपन ड्रॉ कर सकते हैं प्रोजेक्शंस। तो ये यहाँ पे बताया हुआ है, figure shows two piece of hexagonal headed bolt and square bolt with the properties marked. ये ये दिया हुआ हेक्सागोनल बोल्ट, ये दिया हुआ स्क्वायर बोल्ट। ये इस तरीके से ये आपका टू डी, ये टोटल एल लेंथ, ये पॉइंट फाइव डी का हेड है, ये यहाँ पे पॉइंट फाइव डी का हेड है, अपन डी का हेड भी ले सकते हैं। इसी तरीके से ये विड्थ डब्ल्यू है और ये टू डी का इसका कॉर्नर टू कॉर्नर, ये हेक्सागोनल हेडेड बोल्ट होता है, ये स्क्वायर हेडेड बोल्ट होता है। ये सिंपल इसका डायग्राम्स शो किया हुआ है, बनाने का प्रोसीजर अपन ने पहले सीख लिया है। तो ये अपना था हेक्सागोनल बोल्ट का दूसरा मेथड कैसे ड्रॉ करते हैं और स्क्वायर बोल्ट को कैसे ड्रॉ करते हैं। आई होप आपको समझ में आया होगा, नहीं तो इस वीडियो को दो तीन बार देखिए और साथ साथ में जैसे मैं बोल रहा था या स्टेप्स लिखी हुई थी उनकी तरह से आप बना के कोशिश कीजिए। आपके पास जो भी प्लेन पेपर, ड्राइंग शीट्स जो भी है, स्केच बुक वगैरह जो भी है, उसमें आप ये बना के प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि अभी आपका बोर्ड और उस पर क्लासें लगना संभव नहीं है लॉकडाउन के कारण, तो आपको इसी तरीके से ई लेक्चर से ही थोड़ा पढ़ना पड़ेगा। Thank you very much.